तो अगर आपके पास कोई भी Samsung का smartphone है तो इस video के अंदर मैं आप लोगों को ऐसे सात features बताने वाला हूं जो कि आपकी डेली लाइफ में बहुत ही ज़्यादा काम में आएगा। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फीचर से। और अभी के समय में हमारा जो smartphone है ज़्यादातर समय ब्लूटूथ ईयरफोन से कनेक्टेड रहता है और कई बार कॉल आता है, हम कोई फ़ोन रिसीव नहीं करना चाहते हैं, बट सैडली अनफॉर्चुनेटली फ़ोन जेब में होता है, इसीलिए हम रिसीव कर लेते हैं। तो इस फीचर का नाम है कॉल अनाउंसमेंट। यस, आपको अभी फोन स्क्रीन पे देखने की भी जरूरत नहीं है, उससे पहले ही ये अनाउंस करके बता देगा कि किसका कॉल आया है। तो इसके लिए डायलर एप्लीकेशन को ओपन करके थ्री डॉट्स पे टैप करके सेटिंग्स पे जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल्स, इसके ऊपर टैप करके रीड कॉलर नेम अलाउड इस वाले ऑप्शन को आप लोगों को ऑन कर देना है। अब यहाँ पर भी आपको दो ऑप्शन मिलेगा, over Bluetooth and headphones only. अगर आपके ब्लूटूथ के जरिए कोई भी हेडफोन ईयरफोन कनेक्टेड है तो उसी टाइम ये अनाउंस करेगा, अदरवाइज ऑलवेज। तो आपको जो भी पसंद है आप अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हो। काफी सारे अलग अलग ब्रांड के smartphone में इस फीचर को यूज करने के लिए हमें कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ता है, बट Samsung के फोन में आपको कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। अब चलते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ, और ये स्पेशली उन लोगों के लिए सबसे ज्यादा काम में आएगा जो फोन में ही एडिट वगैरह करते हैं फोटोज। तो गैलरी को ओपन करना है, फोटो के अंदर आना है, आपको जो भी अपने अकॉर्डिंगली एडिट करना है फोटो को आप सबसे पहले एडिट कर लो। एडिट हो जाने के बाद थ्री डॉट्स पे टैप करके कॉपी इफेक्ट कर लेना है। अब इसके बाद जो भी फोटोज के ऊपर आप सेम एडिट अप्लाई करना चाहते हो, सिंपली एडिट के ऊपर टैप करके थ्री डॉट्स पे टैप करके यहाँ पे आपको पेस्ट इफेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो इसे सिंपली अप्लाई करके सेव कर देना है। तो सपोज आपने एक ही चीज का 10-12 फोटोज अलग अलग एंगल से क्लिक किया एंड जब बात आती है एडिट करने की तो एडिट में यहाँ पे काफी ज्यादा टाइम लग जाता है 8-10 फोटोज को एडिट करना। तो इस केस में आप सिर्फ एक ही फोटो को अच्छे से एडिट करके बाकी जो उसका इफेक्ट्स वगैरह है वो सब कुछ आप बाकी सारे फोटोज के अंदर भी पेस्ट कर सकते हो। तो बेटर रिजल्ट के लिए अगर आप एक ही लाइट कंडीशन में अगर आप मल्टीपल फोटोज क्लिक करते हो तो इस केस में ये चीज आपका बहुत ज्यादा काम में आएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ, और ये I think अभी के समय में सबसे ज्यादा काम का फीचर है, क्योंकि हमारे फोन्स के अंदर काफी सारे कॉन्टैक्ट्स हैं एंड हमें टेम्पोररी किसी का नंबर सेव करना होता है एंड उस टाइम पे तो हम सेव कर देते हैं, फिर जरूरत नहीं है तो है उस नंबर को एंड हम डिलीट करना भी भूल जाते हैं। तो Samsung के फोन में एक ऐसा भी तरकीब है, आपको किसी का नंबर यहाँ पे सेव करने की जरूरत नहीं है, आप अपने फोन में उसका नंबर रख सकते हो एंड बाद में आपको जब भी रिक्वायरमेंट हो, 10 दिन 20 दिन एक महीने बाद, आप उसका नंबर इजीली अपने फोन से ढूंढ सकते हो। तो इसके लिए डायलर एप्लीकेशन को ओपन करना है, नंबर के अंदर आना है, आई आइकन के ऊपर टैप करना है एंड यहाँ पे आपको एड नोट करके ऑप्शन मिलेगा। आपको जो भी नाम लिखना है सिंपली उस नाम को लिखने के बाद ऐड कर देना है एंड जो भी अपने नोट्स पे लिख के रखा है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और गाइस video में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको video पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं ऐसे ही वीडियोस आगे बना सकूं। और हाँ, अपने मन से कोई भी कमेंट कर देना, इससे एंगेजमेंट बढ़ता है ताकि नए नए लोगों तक इस video को पहुंचे। अब चलते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ। सपोज आपके पास कोई भी टेक्स्ट है, जैसे कि यहाँ पे एक छोटा सा टेक्स्ट है, आपका कोई नोट भी हो सकता है जिससे आपको किसी को भेजना है, तो उसके लिए आप इस फीचर का मदद ले सकते हो। तो इसके लिए कीबोर्ड की थ्री डॉट्स पे टैप करना है, एक्सट्रैक्ट टेक्स्ट हो सिंपली आप इसके नीचे रखो एंड ये आपको रियल टाइम में टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट करके देगा एंड यहाँ से आप डायरेक्टली मैसेज को भेज सकते हो। अब इसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है, कई बार फोन के अंदर वॉल्यूम ज्यादा होता है एंड हम ईयरफोन को कनेक्ट करके कान में लगा लेते हैं एंड जैसे ही सॉन्ग वगैरह प्ले करते हैं कान में बहुत ही तेज आवाज आता है, तो इस चीज को आप रोक सकते हो। तो फोन की सेटिंग्स को ओपन करके साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आना है, then volume के अंदर आना है, फिर थ्री डॉट्स पे टैप करके मीडिया वॉल्यूम लिमिट इस वाले ऑप्शन के अंदर आके आपको सिंपली इसे ऑन कर देना है। यहाँ पे आपको कस्टम वॉल्यूम लिमिट चूज करना है और इसी के जस्ट नीचे एक और ऑप्शन आपको मिलेगा सेपरेट ऐप साउंड, यानी कि आप अलग अलग एप्लीकेशन में कितना साउंड रखना चाहते हो ये आप यहीं से चूज कर सकते हो। तो ये काम आप यहाँ से कर सकते हो। एंड अगर यहाँ पे कोई भी ऐप्स नहीं दिख रहा है तो प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करके आपको सिंपली उस एप्लीकेशन को यहाँ से चूज कर लेना है, फिर इसके अंदर जाके आप ये काम कर सकते हो। अब चलते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ। ये जो पावर बटन है इसे जैसे मैं डबल प्रेस करता हूँ कैलकुलेटर ऑन हो जाता है और इसे आप अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो इसके लिए फोन की सेटिंग्स में आना है, then थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करने के बाद एडवांस features के अंदर आना है, साइड की के अंदर आना है एंड इस सेटिंग वाले आइकन के ऊपर टैप करके आपको जो भी ऐप ओपन करना है सिंपली उसे चूज कर देना है। यहाँ पे टॉर्च भी है, तो जैसे ही आप टॉर्च सेट कर देते हो एंड डबल प्रेस करते हो बस टॉर्च ऑन हो गया। अब कई बार होता क्या है कि हम कोई भी Samsung का फ़ोन किसी को गिफ्ट देने के लिए बाय करते हैं। सपोज कि कोई बुजुर्ग आदमी है, मम्मी पापा, दादा दादी या फिर किसी को भी आपको देना है, तो इस केस में इस फीचर का मदद आप जरूर लो। तो इसके लिए फोन की सेटिंग्स को ओपन करना है, डिस्प्ले के अंदर आना है एंड स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा इजी मोड करके, इसके ऊपर आना है एंड सिंपली इसे ऑन कर देना है। और इसे ऑन करते ही जो टेक्स्ट का जो कॉन्ट्रास्ट है ये इंक्रीज हो जाएगा, जो फॉन्ट्स है ये थोड़ा सा बड़ा आपको देखने को मिलेगा, जो आइकन्स है ये भी बड़ा बड़ा हो जाएगा। और ये फीचर उन लोगों के लिए भी काम में आएगा जो लोगों की आंखों में प्रॉब्लम है, छोटे छोटे अक्षर देखने में प्रॉब्लम आता है। तो I hope आपको video पसंद आया होगा। इसी बात पे video को लाइक एंड शेयर कर देना। बाकी Samsung के रिलेटेड मैं और भी काफी सारे वीडियोस बना चुका हूँ जिसका लिंक ऊपर आप लोगों को आई बटन में एंड video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उन सारे वीडियोस को भी आप एक बार जाके चेकआउट कर लेना। बाकी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ साथ इस video को लाइक एंड शेयर कर देना और कोई भी एक कमेंट कर देना, इससे video का जो एंगेजमेंट है वो इंक्रीज होता है। मिलते हैं नेक्स्ट video में, thank you.